राजस्तान के काबिनेट मंत्री डॉक्टर किरोडी लाल मीडा ने मुस्लिम पर्सनल वोड के महामंत्री पर गंभीर आरोप लगाएं। डॉक्टर आप कौन है महामंत्री और किस तरीके के आरोप है। उल्लू क्या नाम है उल्लू। फजल उर्रहीम राष्टिय महासचवें और इंडिया मुस्लिम बोड के है। और उन्होंने देशवर्मे का भ्यान चल रहा है कि वख बोड पर कोई संसोदन नहीं लाया जाए। और उसका सबसे बड़ा कारण है कि उन्होंने खुद ने फर्जी कागज दस्तावेज बनाकर मंदर माफी की जमिन, ट्रस्ट की जमिन और वक्त की जमिन जिसमें वक्त के लोग भी सिकायत कर रहे हैं। को कबजा करके बेज दिया और विदेशों से भी उनके ट्रस्ट में पैसा आ रहा है। जिसका आज तक कोई हिसाब किताब नहीं है। तो ऐसा विक्ति जो खुद अपना आप में फर्जी कारिस्तानी कर रहा है और आम मुसलमानों को भेका रहा है। उसके खिलाब पांच मुकदमे दर्जें कारवाई की मांग की है। दुक सब यह मुकदमे क्या सब कॉंग्रेस रिजीम में है। चार मुकदमे कॉंग्रेस के रिजीम के और एक मुकदम अहाली में दर्जुआ है। इन पर कारवाई की मांग आप कर रहे हैं। तो इस जमीन हैं इसमें मंदिर माफी भी है, वक्त भी है। सारकारी जमीन भी है। सड़वा मोड पर जो आमेर है। वहां 900 बीगा जमीन जिसमें 500 बीगा जमीन पुलिस को एलोटेड है। और 400 बीगा जमीन सिवाय चक है। उस पर कब्जा करके दस नगर बसा दिये। जनमेन आम को नाम गया है। गिनायते जमाद कामान अगर हां ये सारे बसा दिये। और डेमोग्रोफी को परवर्तित कर दिया। एक नया पाकिस्तान बचा रहा है। कितने साल से चल रहा होगा रख साभी संसला। बान में से तो मेरो को ध्यान है। क्योंकि उननीस सा बान में में बहरुशिंग जी ने वहां CRPF के लिए जमीन अलोट की थी और उखाली पड़ी थी। कुछ लिटिगेशन में ये चलती रही और आखिर में सुप्रिम कोट ने इस पर इस्टे लगा दिया पर्मनेंट की जब तक फैसला नहीं हो ता फैसला इसमें किसी प्रकार की छेड़कार नहीं की जाए। उसके बावजूद भी सारी जमीन बेज दी। तो सब्सक्राइब के को रिष्टादार भी है जैपर में? हाँ उनका बेठा उनकी बेटी कॉंगरेस की पदादीकारी है और दामाद भी कॉंगरेस की पदादीकारी है कि अब आत इस माबले में कया प्रधान मंत्री जी से बात करे नात हैं?